नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हमारा विषय है पैरों को फड़कने से या जांघ या पैरों के हिस्से के फड़कने का क्या मतलब होता है। देखिए दोस्तों, यह जितनी भी चीज़ें मैं बता रही हूँ ये सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार बता रही हूँ। काफ़ी प्राचीन विज्ञान है, बहुत लोग मानते भी इन चीज़ों को और बहुत सारे लोग इन्हें नकारते भी हैं। तो मैं आपसे यही कहूँगी, आप बायस्ड एटीट्यूड मत रखिए, आप पहले उस चीज़ को परख कर उसके बाद ही अपनी राय कोई व्यक्त रखिए या अपनी राय को कायम करिए। इसके अलावा यदि मैं साइंटिफिकली कहूँ तो साइंटिफिकली ये कहा जाता है कि जब भी ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर ढंग से नहीं होता किसी पर्टिकुलर एरिया में या स्लो हो जाता है, तब भी उस हिस्से में आपको फड़कन महसूस होती है। लेकिन यदि सामुद्रिक शास्त्र की बात करूँ, भारतीय ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पैरों का फड़कना जो होता है वो शनि और बुध के नक्षत्रों के अधीन होता है कि जो पैर की पिंडलियाँ होती हैं वो शनि और बुध के नक्षत्रों के अंदर आती हैं। तो इनके फड़कने की भी कुछ विशेष मीनिंग्स होती हैं, जैसे कि यदि आपका दायां पाँव फड़कता है, खासकर पुरुषों के लिए बताया गया है कि यदि उनका दायां पाँव फड़कता है तो उनके जीवन की मुसीबतों का अंत होता है। और यदि पुरुषों का बाएं पाँव फड़कता है तो किसी परेशानी या काम में बाधा आने या शत्रुओं के पैदा होने की ओर संकेत देता है। अब इसी तरह महिलाओं के लिए इसका उल्टा होता है, मतलब कि अगर उनकी बायां पैर उनका फड़कता है तो ये शुभ होता है, और अगर उनका दायां पैर फड़कता है तो जो पुरुषों के लिए चीज़ें बताई गई हैं वो चीज़ें उसका नेगेटिव, मतलब दायां पैर महिलाओं का फड़कने से काम में बाधा और शत्रु के पैदा होने की ओर संकेत देता है। इसी तरह से यदि किसी पुरुष की बाईं जांघ फड़कती है तो यहाँ पे ये बहुत बुरी नहीं होती। बाईं जांघ का फड़कना दोस्तों से सहायता मिलने की ओर बताता है, और यदि पुरुषों की दाईं जांघ फड़कती है तो ये भी एक शुभ संकेत है, या किसी कार्य के पूरा होने या किसी अच्छी खुशखबरी के मिलने की ओर संकेत करता है। और यही बात महिलाओं के साथ भी है कि यदि उनकी बाईं जांघ फड़कती है तो उनका कोई कार्य अच्छा होगा, और यदि दाईं जांघ फड़कती है तो उनको उनके पुराने मित्रों से या किसी अच्छे परिचित से, दोस्त से मुलाकात हो सकती है या कोई नया दोस्त बन सकता है। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आपको हमारी आज की दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। ऐसे रोचक जानकारियों के लिए कृपया आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।